Ramadan में अगर आप पराठे फ्रीज़ कर लेते हो तो आपको बहुत फ़ायदा होता है। जब आप लेट हो जाते हो रोज़े के लिए तो आप फ़ौरन से डीफ्रोज़ करें और पराठे को बनाकर खा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है zoya और आज मैं लेकर आई हूँ फ़्रोज़न पराठों की बहुत ही बेहतरीन सी रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने गंदम का आटा लिया है, हस्ब ज़ायका नमक और इसमें तीन चम्मच मैंने घी के शामिल किए हैं। आप घी की जगह मक्खन का इस्तेमाल कर सकते हैं, कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो बाज़ार से पराठे मिलते हैं उसमें हल्की सी मिठास होती है। अगर आपको वो मिठास पसंद है तो आप इसमें दो चम्मच चीनी के शामिल कर सकते हैं। मुझे वो मिठास बिल्कुल पसंद नहीं तो इसीलिए मैंने वो स्टेप स्किप कर दिया है। अब घी और आटे को आपने इतने अच्छे से मिक्स करना है कि इकट्ठे होने पर आसानी से इस तरह से टूट जाए। इसका मतलब है घी और आटा अच्छे से मिक्स हो गया है। इसके बाद आपने आहिस्ता आहिस्ता पानी शामिल करना है और एक अच्छी सी डो बना लेनी है। अगर आप पराठा बनाने में एक्सपर्ट हैं तो आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक आटे को सख्त बना सकते हैं, मतलब टाइट डो बना सकते हैं या सॉफ्ट डो बना सकते हैं। लेकिन अगर आपने नए नए पराठे बनाना शुरू किए हैं या आपसे पराठे अच्छे नहीं बनते तो मेरा मशवरा ये है कि आपने डो जो है थोड़ी सी टाइट रखनी है, क्योंकि जब सख्त डो होती है तो आटा संभालना आसान हो जाता है। अब यहाँ पर मैंने एक दफ़ा आटा अच्छे से इकट्ठा किया, हल्का सा पानी लगाया, ऊपर से अच्छे से कवर किया। आप इसकी जगह गीला रुमाल भी रख सकते हैं और इसको छोड़ देना है पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के बाद जब आटा थोड़ा सा सेट हो जाएगा तो आपने इसको एक दफ़ा गूंद लेना है, एक से दो मिनट। उसके बाद फिर थोड़ा सा पानी लगाकर आपने इसको रेस्ट देना है। इस तरीके से फ़ायदा ये होता है कि आटा बहुत ही मुलायम तैयार होता है। जितना अच्छा आटा तैयार होगा उतना ही अच्छा जो है ना हमारा पराठा बनेगा। तो यहाँ पर आटा अच्छे से तैयार हो चुका है। हमने दो से तीन बार इसको रेस्ट दिया है। नॉर्मल साइज़ का आपने पेड़ा करना है, क्योंकि अगर आप पेड़े बहुत ज़्यादा बड़े बना लेंगे तो इनको सेट करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जब पराठों का साइज़ बड़ा होता है तो उसको डीप फ्रोज करके जब आप निकालते हो तो कई बार पराठे अच्छे से नहीं निकल पाते। तो इसीलिए पराठों का साइज़ आपने नॉर्मल रखना है। आपने मीडियम साइज़ के पराठे बनाने हैं। अगर आप उससे भी छोटे बनाना चाहें तो आप बना सकते हैं, लेकिन साइज़ आपने नॉर्मल रखना है। अब सबसे पहले थोड़ा सा खुश्का लगाकर मैंने इसको एक दफ़ा बेल लेना है। बेलने के बाद यहाँ पर मैं घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो आपने ऑयल में दो चम्मच आटे के मिक्स करने हैं और बिल्कुल घी की तरह ही एक बैटर आपने रेडी कर लेना है ताकि पराठे के अंदर वो ठहर सके। अब यहाँ पर हमने एक लेयर घी की लगा देनी है अच्छे से और इसके बाद अब यहाँ पर हमने इसको करना है कट। कुछ इस तरीके से हमने कट्स लगाने हैं।
और इसके बाद हमने इसको फोल्ड कर देना है। बहुत ही आसानी से ये इस तरह से फोल्ड हो जाएगा। अच्छे से इसको इस तरह से हमने चिपका लेना है ताकि जो पेड़ा है वो अच्छे से बन सके। हमने घुमाकर इस तरह से पेड़ा तैयार कर लेना है। बहुत सारे पेड़े आपने इस तरह तैयार करने हैं, थोड़ा सा रेस्ट देना है और इसके बाद आपने इनको बेलना स्टार्ट करना है। तो यहाँ पर एक पेड़ा लेंगे, थोड़ा सा इसको प्रेस करेंगे और इसके बाद इसको अच्छे से हमने बेल लेना है। पतले बहुत ज़्यादा नहीं बनाने आपने पराठे, वरना वही बात हो जाएगी कि डीप फ्रोज करते हुए पराठे अच्छे नहीं बनेंगे। अब यहाँ पर पराठा हो गया है तैयार, तो चलें अब इसको करते हैं सेट। अब यहाँ पर मैंने लिया है बटर पेपर। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आपने परेशान नहीं होना, कोई भी शॉपिंग बैग को आपने कट कर लेना है इतने साइज़ में कि उसमें पराठा अच्छे से सेट हो सके। मैंने लास्ट टाइम फ्रोज़न पराठों की रेसिपी को रिकॉर्ड किया था, उसमें मैंने शॉपिंग बैग को किस तरह से कट करना है और आपने सेट करना है सारा तरीका बताया है। अगर आपको वो रेसिपी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं, उसका लिंक मैं वहाँ पर दे दूँगी। तो यहाँ पर बटर पेपर को हमने इस तरह से लगा देना है और पराठे को उठाना है और यहाँ पर एक दफ़ा सेट कर लेंगे ताकि पराठा जो है ना अच्छे से सेट हो जाए, क्योंकि इसी शेप में इसने फ्रीज़ हो जाना है। अब यहाँ पर ऊपर भी हम बटर पेपर रखेंगे और इस तरह से हम कट कर देंगे और इसी तरीके को फॉलो करते हुए हमने लेयरिंग करते जाना है। बटर पेपर लगाना है, हमने उसके ऊपर पराठा रखना है और तमाम पराठों को इसी तरह से तैयार कर लेना है। अब यहाँ हमने इनको फ्रीज़र में रख देना है ताकि ये अच्छे से सेट हो सकें। एक से दो घंटों के लिए मैंने इसे इसी ट्रे में ही फ्रीज़र में रखना है ताकि इनके जो शेप है वो थोड़ी सेट हो जाए। इसके बाद मैं इसको किसी भी शॉपिंग बैग में ट्रांसफ़र कर दूंगी या फिर हम ज़िप लॉक बैग में, जो सबसे बेहतर ऑप्शन होता है, आप महफूज करके रख सकते हैं ताकि इसमें बर्फ़ ना जमे। थोड़ी देर के लिए आपने इसको डीफ्रोज़ करना है और पराठों को डायरेक्ट आपने तवे पे डाल देना है और पराठे झटपट तैयार हो जाएंगे। ये थी आज की रेसिपी। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं इंशाल्लाह एक और वीडियो के साथ बहुत जल्द मिलूंगी, लेकिन आज के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।